Subscribe to our YouTube channel and press the bell icon to get the latest updates.
Uttar Pradesh की राजनीति में सरकार बनाने और बिगाड़ने में शामिल रहने वाले माफिया से माननीय बने बाहुबलियों के पैरों के नीचे से पिछले छह महीनों के अंदर योगी आदित्यनाथ सरकार ने जमीन खिसका दी है। खासतौर से पूर्वांचल के बाहुबली माफिया mukhtaransari और अतीक अहमद जैसे बाहुबलियों पर लगातार कार्रवाई की जा रही है। इन माफिया समेत यूपी के तीन माननीयों की 350 करोड़ रुपए की संपत्तियां कुर्क और जब्त की जा चुकी है। इसके अलावा करोड़ों की संपत्तियां कार्रवाई की जद में है। वहीं यूपी के पूर्व मंत्री गायत्री प्रजापति के खिलाफ प्रवर्तन निदेशालय यानी कि ईडी ने पहला आरोप पत्र दाखिल किया तो उसकी अकुत संपत्तियों का पूरा कल्ला चीटा खुलकर सामने आ गया। ईडी के अधिकारियों ने बताया कि प्रजापति और उनके परिवार के सदस्यों की 60 संपत्तियों और 50 से ज्यादा बैंक खातों के खिलाफ जब्ती की कार्रवाई की गई है। जब्त की गई संपत्तियों का बाजार मूल्य आज के समय में संतावन करोड़ रुपए से भी ज्यादा है। वहीं इसके अलावा प्रदेश के करीब आधे दर्जन से अधिक पूर्व और वर्तमान विधायक व सांसद भी योगी सरकार के निशाने पर हैं। मुख्यमंत्री ने मुख्तार की एक सौ बानवे करोड़ रुपए की संपत्ति जब्त कराई है। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने माफिया mukhtaransari के अवैध किले को ढहा दिया है और अब जड़ खोदने की तैयारी में है। यही कारण है कि मुख्तार को यूपी आने में डर लग रहा था। माफिया mukhtaransari और उसके सहयोगियों के खिलाफ यूपी पुलिस ने ऐसी कड़ी कार्रवाई की है जो अपने आप में मिसाल है। माफिया और उसके सहयोगियों के कब्जे से सरकारी जमीन खाली कराने, ध्वस्तीकरण, जब्त संपत्ति की कीमत करीब एक सौ बानवे करोड़ रुपए छह लाख बाईस हजार रुपए है। इकतालीस करोड़ की सालाना अवैध आय को बंद भी कराया है। पुलिस ने गिरोह के छियानवे सदस्यों की गिरफ्तारी किया है और पचहत्तर अपराधियों के खिलाफ गैंगस्टर एक्ट के तहत कार्यवाही भी की है। बहत्तर शस्त्र लाइसेंस निरस्त और निलंबित किए गए हैं। इसके अलावा सात सहयोगी ठेकेदार पीएडब्ल्यू और कोयला के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर सशस्त्र लाइसेंस निलंबित कर दिया है और छह अन्य ठेकेदारों का चरित्र प्रमाण पत्र निरस्त किया है। गुंडा एक्ट के तहत बारह अपराधियों को जिला बदर किया गया है। अतीक की 100 करोड़ रुपए की प्रॉपर्टी गुर्ग हुई है। माफिया अतीक अहमद के अवैध साम्राज्य पर भी योगी सरकार की कार्रवाई जारी है। बाहुबली अतीक अहमद जेल में बंद है। एक लाख रुपए का इनामी छोटा भाई पूर्व विधायक खालिद अजीम अशरफ भी पकड़ा जा चुका है और उनके गैंग के सदस्यों पर ताबड़तोड़ कार्रवाई व धरपकड़ जारी है। यूपी पुलिस की ताबड़तोड़ कार्रवाई इस बात का संकेत देती है कि अतीक गैंग का भी जल्द खात्मा तय है। इसके लिए पुलिस सरगना अतीक और उसके गैंग की संपत्तियों पर कार्रवाई करने के साथ उनके असलहों के लाइसेंस कैंसिल कर उन्हें जब्त कर रही है और जेल भेजा जा रहा है। अतीक परिवार से अब केवल उनका बेटा उमर ही पुलिस की पकड़ से बाहर है। उस पर दो लाख रुपए का इनाम है। अब तक अतीक से जुड़ी करीब सौ करोड़ रुपए की संपत्तियों की कार्रवाई की जा चुकी है।
गायत्री की एक सौ, गायत्री की संतावन करोड़ की संपत्ति जब्त हुई है। अखिलेश यादव के नेतृत्व वाली समाजवादी पार्टी की सरकार के दौरान खनन विभाग का प्रभार संभालने वाले गायत्री प्रसाद प्रजापति के खिलाफ ईडी कथित तौर पर आय से अधिक की संपत्ति के आरोपों का जांच कर रहा है। ईडी के लखनऊ क्षेत्रीय कार्यालय के अधिकारियों ने बताया कि अब तक कुल संतावन बैंक खातों में साढ़े तीन करोड़ रुपए और तैंतीस पॉइंट पैंतालीस करोड़ रुपए की साठ अचल संपत्तियां जब्त की गई है। इन संपत्तियों का बाजार मूल्य आज के समय में संतावन करोड़ रुपए से ज्यादा है। खनन घोटाले को लेकर बीते दिन अपनी जांच के दौरान प्रवर्तन निदेशालय ने गायत्री प्रजापति के करीब सात ठिकानों पर छापेमारी की थी। दौरान के छापेमारी के दौरान ईडी की सबसे अधिक बेनामी संपत्तियों से जुड़े दस्तावेज मिले थे। छापेमारी में जो दस्तावेज मिले उनमें से एक बात साफ है कि प्रजापति की छह से ज्यादा शहरों में संपत्तियां हैं और सारी संपत्ति खनन की कमाई से बनाई गई है। ईडी की छापेमारी में पूर्व मंत्री गायत्री प्रजापति और उनके परिवार के नाम से लखनऊ, अमेठी, सुल्तानपुर, कानपुर, सीतापुर, रायबरेली और मुंबई में करीब अंठावन करोड़ रुपए की संपत्ति सामने आई है। इनमें कई संपत्तियां बेनामी भी है। इन सभी संपत्तियों की आज की कीमत करीब बाजार में संतावन करोड़ रुपए से ज्यादा आंकी जाती है। न्यूज रूम से NewsLIVE की रिपोर्ट।
Subscribe to our YouTube channel and press the bell icon.